में एक काले बंदर का खौफ था एक बार एक व्यक्ति जंगल से गुजर रहा होता है तो अचानक वो भूतिया बंदर उसके सामने आगर उसे डराने लगता है ए भूतिये बंदर लगता है तु पिछली बार की मार भूल गया है जो फिर से बंदर का भेश बदल कर इस गाउं में आ गया है अब की बार तेरी ये तरकीब काम नहीं करने वाली अभी के अभी वापस लोट जा अगर गाउंवालों ने तुझे यहां देख लिया तो तेरी हंटी पसली एक कर देंगे चल लिकल यहां से जब पपू इस भूतिय बंदर से नहीं डरता तो ये सब देख कर वा बंदर गुसे में आ जाता है और पपू को जोड़ जोड़ से चिला कर डराने करता है ए बेबकोफ इंसान तुझे समझ में नहीं आता क्या आई मैं तेरी असलियत जानता हूं मुझे पता है तो इस भूतिय बंदर के भेस में बहरूपिया है ज़े लगता है तो ऐसे नहीं मानेगा रुक तुझे अभी सबक सिखाता हूं फिर जैसे ही पपू से सबक सिखाने के लिए उसकी ओर बढ़ता है वा बंदर दोर से उसकी टांग पर काट सेता है अरे मर गया अरे यह तो मेरी टांग ही खा गया अरे मर गया अरे बहुत अर्दोरा है तब ही वा बंदर गुस्से में आकर पपू की टांग को इसकी शरीयों से अलग कर दीता है और इसकी टांग अपनी दांगों में दबा कर वहां से भाव जाता है औरे अरे मर गया पिर जैसे तैसे पपु वापस अपने गाउं को होचता है आये मर गया रे, आये, बहुत दर्द हो रहा है, आये, काले बंदर तेरा नास मीते, मेरी टांग ही चबा गया, है रे अजी ये क्या हो गया, आपके टांग कहा हो गई वो कहीं गूमने गई है, पीछे पीछे आ रही होगी, बूर खौरत दिखाई नहीं देता क्या, मेरी टांग कट गई है, जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ फिर उसके पत्नी भाग कर जाती है और गाउं के डॉक्टर को बुला लाती है डॉक्टर उसकी कटी टांग देख कर हैरान रह जाता है अरे पप्पु जी, ये सब कैसे हो गया? डॉक्टर साहब क्या बताओं, मैं शहर जा रहा था, तब ही मुझे रास्ते में वो काला बंदर मिल गया मुझे लगा वो कोई बहरूपिया है, ये सोचकर मैं उससे शक्तिमान मन कर लड़ने चल पड़ा लेकिन वो कमबख्त भूतिया बंदर तो असली निकला, उसने मिरी टांग ही काट ली और उसे अपने दातों में फसा कर वहां से भाग निकला हाई, और मुझे जिन्दगी भर के लिए लूला बना गया हाई डॉक्टर, किसी तरह मेरी टांग वापस लगा दो ना मैं तुमारी टांग को वापस तो जोड सकता हूँ लेकिन उसके लिए मुझे तुमारी टांग की जरूरत पड़ेगी अब मैं टांग कहा से लाओं, वो तो वो गंबक्त भूतिया बंदर लेकर भाग गया अगर 24 घंटो में तुमारी टांग तुम्हें वापस नहीं मिली, तो फिर मैं उसे वापस नहीं जोड पाऊंगा डॉक्टर साहब, क्या आप मेरी पत्नी की एक टांग काटकर मेरे शरीर से जोड सकते हैं? हाँ क्यों नहीं, अगर तुम्हारी पत्नी तुम्हें अपनी एक टांग दे दे तो प्रियतम, मेरी रानी, जरा मेरी बाट का से न देखो जी, मेरी तरफ तो देखना भी मत, अब भले ही जिन्दगी भर लूले बनकर घूमते रहो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मैं अपनी एक टांग नहीं देने वाली एरे भागवान, यही तो मौका है, अपना प्यार साबित करने का नहीं जी, मुझे अपनी टांग ने कर कोई प्यार व्यार साबित नहीं करना आपको तेरा नास मीटे मूर का अरत, मुझे पहले से ही पता था, तु मुझे से प्यार नहीं करती देखो, तुमें कुछ भी करके अपनी टांग को 24 घंटे में ढूनना होगा नहीं तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा फिर वर डॉक्टर पप्पू की टांग पर पट्टी लपेट कर वहां से चला जाता है अगरा दिखाएं पप्पू गाउं में बाकी लोगों को अपनी साथ हुई घटना के बारे में बताता है पप्पू भाई ये कैसे हो सकता है पिछली बार तो हमने खुद उस काले बंदर का परदा फाश किया था तुम्हें कोई गलत फैमी हुई होगी भाई तुम्हें क्या मेरी कटिवी टांग दिखाई नहीं दे रही जिससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए तुम्हें ठीक है ठीक है हम मान लेते हैं कि अपकी बार सच में कोई भूतिया बंदर है जिसने तुम्हारे उपर हमला किया है आज से सभी गाउवाले सतर्क हो जाएं कोई भी रात होने पर अपने घर से बाहर न निकले ठीक है चलो अब सब अपने अपने घर जलते हैं अरे भाई रुको रुको मेरी टांग का क्या होगा दॉक्तर ने मुझे मेरी टांग 24 घंटे में ढूणने को कहा है अगर आज मेरी टांग नहीं मिली तो मैं जिंदगी भर ऐसे ही रह जाओंगा तो भाई तुम क्या चाहते हो तुमारी टांग ढूणने के चक्कर में हम भी उस भूतिये बंदर से अपनी टांग कटवा लें नहीं भाई नहीं मैं अपनी जान जोके में नहीं डाल सकता अगर इस पप्पू की बात सच निकली और जंगल में सच में वो बंदर मिल गया तो हमारी शामत आजाएगी ऐसे मत कहो भाहियो पिछली बार उस बंदर का परदाफाश करने में मैंने ही तुमारी मदद की थी अपकी बार तुम सम देरी मदद कर दो ठीक है ठीक है अब तुम रोना शुरू मत कर देना हम तुम्हारी मदद करेंगे रात होते ही हम सब जंगल चलेंगे तुम्हारी टांग धूनने गर रात होने पर पप्पू और कुछ गाउं वाले जंगल में उस काले बंदर की तलाश में निकल पड़ते हैं कुछ देर उसके तलाश करने पर उन्हें एक गुफा दिखाई देती हैं फिर वे सब लोग उस गुफा की ओर चल देते हैं अरे भाई ये देखो यहां तो बहुत सारे जानवरों के कंकाल पड़े हुए हैं मुझे लगता है इस गुफा में सच में वो भूतिया बंदर है पपु भाई मुझे लगता है यही तुम्हारी टांग है इसने तुम्हारी टांग खाली होगी और हड़ियां यहां फेक दी हैं अरे नहीं भाई, कैसी बात्य करते हो, ऐसे कैसे हो सकता है, चलो मेरे साथ गुफा के अंदर चलो, मुझे पूरा विश्वास है, मेरी टांग गुफा के अंदर ही होगी लगता है पपु भाई, आज तुम हम सब को मरवा के ही छोड़ोगे, चलो, जो हुआ देखा जाएगा वे सब लोग गुफा के अंदर खुश जाते हैं थोड़ी देर गुफा के अंदर चलने पर उन्हें वह भूतिया बंदर दिखाई देता है वह बंदर पत्थर के उपर सो रहा होता है वही थोड़ी दूरी पर पपु की टांग पड़ी होती है अरे पपु भाई तुम तो सही कहते थे यहां तो सच में वो बंदर है और वो देखो तुम्हारी टांग भी वहाँ पड़ी हुई है तुम चुपके से जाओ और अपनी टांग वहाँ से उठा लो फिर पपु चुपके से अपनी टांग उठा लेता है पपु भाई बहूत बढ़िया हमारा काम हो गया अब चुपके से वहां से निकल जाओ पपू चुपके से वहां से निकल जाता है और वे लोग वापस अपने गाउं की ओर चल देते हैं तभी उस भूतिये बंदर की नेन खुल जाती है उसे बहुत भूख लगती है फिर वह अपने भूजन को इधर उधर ढूंटता है लेकिन वर टांग तो पपू ठाकर ले जा चुका होता है फिर वर हैरान परिशान रह जाता है तभी उसे गुखा में इंसानों की खुश्पू आ जाती है और वो समझ जाता है कि उसकी गुखा में जरूर इंसान आयती है उसे बहुत गुस्ता आ जाता है और वह गुस्ते में गाउं की ओर निकल जाता है, बाकी के गाउं वाले गाउं पहुचने ही वाले होते हैं, तब ही उन्हें पीछे से डरावनी डरावनी आवाजे आने लगते हैं, अरे मर गये रहे, ये कैसी आवाजे हैं, मुझे तो लगता है ये उसी बंदर की आवाजे हैं, पपो भाई, हमन उन्हें वह बंदर उनकी तरफ आता हुआ लिखाई देता है। सब गाउन वाली बहुत डर शाते हैं। अरे भागो रहे, ये तो वही भूतिया बंदर है। अब ये किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेगा। अरे भागो रहे, अपनी जान बचा के भागो। फिर वे सब भाग कर एक पेड़ के पीछे चिप जाते हैं। तो अब क्या करें? अगर ये चुपे रहे, तो ये बंदर हमें जरूर ढून लेगा। मेरे पास एक तरकीब है, चलो मेरे साथ। फिर वे सब भाग कर एक जगा पर पहुच जाते हैं। देखो भाईयों, ये एक दलडल है, अगर हम किसी तरह उस बंदर को इस दलडल में फसा दें, तो हमारी तरकीब काम कर जाएगी। वे उस दलडल के उपर एक बड़ा सा पत्ता रखते थे हैं। अब हमें इस पत्ते के उपर उसके लिए किसी जानवर का मांस रखना होगा। मोहन तुम जाओ और किसी जानवर को मार कर जल्दी यहां लाओ। नहीं नहीं भाई, हम अपनी जान बचाने के लिए किसी बेजुबान जानवर की जान नहीं ले सकते। तुम्हें काम करो, मेरी यह टांग ले लो। वा भाई पप्पू, तुम्हारे इस फैसले ने तो हम सब का दिल ही जीत लिया। लाओ, मैं अभी इसी पत्ते पर इसे रख देता हूँ। फिर वे पप्पू के टांग को उस पत्ते पर रख देते हैं और पास में पड़े बड़े पत्थर के पीछे छिप जाते हैं। वह बंदर उन्हे सुमता-सुमता वहां पहर जाता है और अपना भोजन देख कर खुश हो जाता है। जैसे ही अपने भोजन के ओर्वा बढ़ता है वह दलदल में फंस जाता है और उसी दलदल में डूग कर मर जाता है।